हेलो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं property vs mutual fund. आपको किसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, किसमें आपको बेहतर रिटर्न मिल सकता है, इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूं। अगर आप भी अपने पैसे को इन्वेस्ट करना चाहते हो और अच्छा रिटर्न पाना चाहते हो तो इन दोनों में आपके लिए सबसे बेहतर क्या रहेगा, मैं आपको इस वीडियो के अंदर कंप्लीट बताने वाला हूं कि आप property खरीदते हो तो आपको अच्छा रिटर्न मिलेगा बाद में, या आप अगर mutual fund में इन्वेस्ट करते हो तो इसमें आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न मिलेगा। दोनों में आपको कंप्लीट पूरा कंपेयर करके बताने वाला हूँ, साथ ही एग्जाम्पल लेकर के मैं आपको समझाऊंगा कि किसमें आपको ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, real estate को अक्सर निवेश के तौर पर देखा जाता है क्योंकि इसके लिए काफ़ी पैसे की आवश्यकता होती है जो कि आपको एक साथ चाहिए होता है। इसलिए जब भी हमारे पास कुछ अतिरिक्त पैसे आते हैं तो हम उसे plot या property खरीदने के लिए बचा लेते हैं। लेकिन क्या real estate में निवेश करना एक स्मार्ट विकल्प है और यह mutual fund की तुलना में कैसा है, कंप्लीट पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। सबसे पहले हम रिटर्न की बात करेंगे कि किसमें आपको बेहतर रिटर्न मिलता है। तो हम रिटर्न की बात करें तो जब भी हम किसी वित्तीय उत्पाद के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले विचार करने वाली बात यह होती है कि हमें उसमें कितना रिटर्न मिलेगा। real estate यानी property पर औसत 10 साल का रिटर्न अगर देखा जाए तो 10% रहा है, यानी कि आपको 10% का रिटर्न मिला है। यह कई रियल एस्टेट रिसर्च फर्मों द्वारा प्रकाशित रिपोर्टों पर आधारित है, जिसमें भारत के 9 सबसे बड़े शहरों से रिटर्न की तुलना की गई है। हालांकि अगर आप एक विशेष शहरों को देखें तो इसमें अलग दरें हो सकती है, यानी कि उनमें अलग प्राइस हो सकती है। दूसरी ओर अगर हम बात करें कि पिछले दशक में mutual fund के रिटर्न को देखें अगर हम, तो औसत रिटर्न इसमें जो मिला है वो 12% से लेकर के 14% के बीच में मिला है। सभी स्कीमों ने एक जैसा रिटर्न नहीं दिया है, कुछ के लिए तो यह राशि इससे भी अधिक रही है, यानी कि किसी किसी mutual fund में तो काफ़ी ज़्यादा, इससे भी ज़्यादा रिटर्न रहा है, यानी कि 16% 20% से भी काफ़ी ज़्यादा रिटर्न रहा है। हमारे पास बहुत सारी संपत्तियां हो सकती है, लेकिन यदि हम ज़रूरत के समय उनका उपयोग नहीं कर सकते तो वह सब बेकार है। इस लिहाज से mutual fund निवेश को सबसे अच्छा माना जाता है। इसकी यूनिट्स को, यानी कि अगर आप mutual fund को आप निवेश कर रखा है तो उनको आप तुरंत ही आप खरीद सकते हो और तुरंत ही आप मोबाइल से ही बेच सकते हो, और जो भी आपका पैसा होता है वो आपके बैंक अकाउंट के अंदर एक या दो दिन के अंदर तुरंत ही आपके बैंक अकाउंट में सेंड कर दिया जाता है। हालांकि real estate के बारे में ऐसा नहीं कहा जा सकता, खरीदार मिलने में महीनों लग सकते हैं और घर को जल्द से जल्द बेचने की जल्दी में हम अक्सर घर को उचित दाम पर नहीं बेच सकते, यानी कि आपको जो काफ़ी अच्छे अगर आपने रिटर्न के बारे में सोच रखा है तो उससे भी काफ़ी सस्ते में बेचना पड़ सकता है अगर आपको इमरजेंसी में ज़रूरत पड़ जाए तो। अगर हमें काफ़ी ज़्यादा इमरजेंसी आ जाती है तो हमें पूरी संपत्ति को यहाँ पर तुरंत ही बेचना पड़ता है, काफ़ी कम दाम में भी हमें बेचना पड़ सकता है, लेकिन mutual fund में ऐसा नहीं है। अब हम बात करते हैं आवश्यक निवेश राशि की। हम किसी खास निवेश को वहन कर सकते हैं या नहीं, यह एक ऐसा पॉइंट है जिस पर हमें अपना पैसा लगाने से पहले विचार करना चाहिए।
आप एक एसआईपी शुरू कर सकते हैं जिसमें आप हर महीने एक निश्चित राशि यानी पाँच सौ रुपए के mutual fund में डालते हैं। इसकी तुलना में रियल एस्टेट निवेश में आपको एक साथ पैसा देना पड़ता है, यानी कि अगर आप घर या property या plot कोई भी खरीदते हो तो उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा पैसा आपको एक साथ में देना पड़ता है। लेकिन mutual fund में आप हर महीने कुछ कुछ पैसे आप यहाँ पर यहाँ पर धीरे धीरे भी आप यहाँ पर जमा करके भी आप अपने mutual fund को काफ़ी अच्छा आप रिटर्न यहाँ पर पाने के योग्य बना सकते हो और काफ़ी पैसे आप अपने इकट्ठे कर सकते हो। अब मैं आपको एक उदाहरण देकर के समझाता हूँ। अगर नोएडा में तीन बी एच के अपार्टमेंट खरीदने के लिए कम से कम सत्तर से पिचहत्तर लाख रुपए का निवेश करना पड़ता है, गुड़गांव में यही खर्च एक से एक पॉइंट पाँच करोड़ रुपए तक होगा। अब अगर आप इसके लिए होम लोन लेना भी चाहते हैं तो आपको बीस प्रतिशत का डाउन पेमेंट अपनी जेब से देना पड़ता है। इसके अलावा आपको घर का कब्जा लेते समय रजिस्ट्रेशन शुल्क भी आपको देना पड़ता है। इसलिए सत्तर से पिचहत्तर लाख रुपए के फ्लैट के लिए होम लोन लेने के बाद भी आपको अपनी जेब से पंद्रह से बीस लाख रुपए चुकाने पड़ते हैं। एक से एक पॉइंट पाँच करोड़ रुपए के फ्लैट के लिए आपको कम से कम बीस से पच्चीस लाख रुपए खर्च करने होंगे, यानी कि ये आपको डाउन पेमेंट देना पड़ता है। लेकिन mutual fund में ऐसा नहीं है। mutual fund में आप धीरे-धीरे पैसे आप जमा कर सकते हो, यानी कि आप पाँच सौ हज़ार रुपये भी हर महीने आप जमा करते जाते हो और लंबे समय तक अगर आप यहाँ पर अच्छे से आप मेंटेन करते हो और हर महीने आप अपने पैसे बचाते हो तो आपको काफ़ी अच्छा बाद में आपको रिटर्न देखने को मिल जाता है और आपको कोई लोन लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। और जो भी आपके पास यहाँ पर आप निवेश करते हो उन पैसों को आप बाद में निकाल करके आज जो भी आपको अच्छा रिटर्न मिलता है उससे आप property खरीद सकते हो। तो इसमें mutual fund में काफ़ी अच्छा आपके लिए रहता है। अब हम बात करते हैं रिस्क की। जो भी आप पैसा निवेश करते हो उसकी सुरक्षा का ख्याल सबसे पहले रखना पड़ता है। ऐसे में इक्विटी mutual fund का उद्देश्य जोखिम को कम करके अधिकतम रिटर्न प्राप्त करना है। mutual fund का प्रबंधन करने वाले फंड मैनेजर आपके पैसे को किसी एक शेयर में निवेश करके जोखिम में नहीं डालना चाहते। mutual fund अलग-अलग कंपनियों के अलग-अलग शेयरों का पोर्टफोलियो बनाते हैं, इसलिए भले ही जोखिम की एक निश्चित मात्रा हो, लेकिन लंबी अवधि में यह काफी हद तक कम हो जाता है। यानी कि आपको mutual fund में एक किसी भी एक शेयर में आपका पैसा नहीं लगता है तो आप किसी एक में अगर नुकसान होता है तो भी आपके काफ़ी अच्छा आपको रिटर्न मिलने का चांस रहता है। दूसरी ओर आर्थिक मंदी के दौरान रियल एस्टेट में निवेश करना वाकई जोखिम भरा हो सकता है। जोखिम इतना ज़्यादा है कि property की कीमत बढ़ने के बजाय कम भी हो सकती है। कुल मिलाकर निष्कर्ष के तौर पर mutual fund के मामले में लंबी अवधि में जोखिम न्यूनतम हो जाता है, लेकिन रियल एस्टेट निवेश में ऐसी कोई गारंटी नहीं होती है। इसलिए अगर आप मेरी सलाह माने तो आपके लिए सबसे बेहतर mutual fund ही रहेगा, क्योंकि mutual fund में आपको अगर कभी इमरजेंसी में पैसे की ज़रूरत भी पड़ जाए तो उनको आप तुरंत ही निकाल सकते हो अपने मोबाइल से ही। बल्कि property के अंदर ऐसा नहीं है, property बिकने तक आपको वेट करना पड़ता है, इंतजार करना पड़ सकता है। इसके अलावा अगर आप जल्दबाजी करते हो तो इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी होता है। तो सबसे बेहतर आपके लिए mutual fund ही रहता है। इसके अलावा mutual fund का रिटर्न जो है वो भी काफ़ी अधिक होता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा और आपको कोई हेल्प मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। तो अब मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।